अस्सलाम एवरीवन, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। सर ना आपके साथ International Students के ट्रैवल के हवाले से कुछ अपडेट शेयर करनी थी। इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं इंटरनेशनल स्टूडेंट ट्रैवल की। तो उसके बाद बाकी फोर स्टेट्स ऐसी Federal Government ने अभी अप्रूव किया, आपके साथ लेटेस्ट अपडेट शेयर करूँगा जो अभी International Students का travel by the end of this year and 2022 के स्टार्ट में रिटर्न करेगी Australia. और उसके बाद बाकी वैक्सीनेशन की कुछ अपडेट है कि नाइन सेवन एटी परसेंट तक जो वैक्सीनेशन है Australia की वो भी कंप्लीट हो जाएगी। उसके बाद बाकी कुछ और अपडेट्स आई हैं international Travel के हवाले से, सो वीडियो को एंड तक देखना। इन्फॉर्मेटिव वीडियो है, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करें and press the bell icon. उसके बाद ऑल का ऑप्शन ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरे आने वाली Australia की लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सर यहाँ पर फर्स्ट अपडेट देख सकते हैं, विक्टोरिया की अपडेट है वैक्सीनेशन की। Victorian towards a full reopening from virus restrictions. Around 80% तक वैक्सीन जो है वो टेंथ नवंबर तक कंप्लीट हो जाएगी। डबल डोसेस है। Victoria resident 16 years plus, 16 age plus के जो 80% तक वैक्सीन कंप्लीट हो जाएगी। तो इनके जो स्टूडेंट्स हैं, जिस तरह इन्होंने कहा कि 18 प्लस के बाद हम जो स्टूडेंट्स हैं उनको हम अपनी स्टेट के अंदर बुलाएंगे। तो यहाँ पर आपके साथ ये अपडेट मैंने शेयर करनी थी कि विक्टोरिया की अराउंड 80% तक जो वैक्सीनेशन है वो नवंबर 10 तक कंप्लीट हो जाएगी। इसके बाद वो कौन सी स्टेट्स हैं जिनको Australia के जो Federal Government है उन्हें अप्रूवल मिल चुका है स्टूडेंट्स के ट्रैवल के लिए। तो यहाँ पर देखेंगे four Australian states have submitted and approve their plans with the federal government. तो ऐसी फोर स्टेट्स हैं। तो सबसे पहले स्टेट्स में आता है कि एन एस डब्ल्यू, विक्टोरिया, उसके बाद जो क्वींसलैंड है एंड साउथ Australia की भी बात है इसमें। To move to bring back international students by the end of the year. तो यहाँ पर देखिए कि international students by the end of the year की बात है कि दिसंबर में 100% चांसेस ज़्यादातर ये बता रहे हैं कि International Students का जो ट्रैवल है by the end of this year and जनवरी में स्टार्ट होगा। तो यहाँ पर आपके साथ ये अपडेट है कि एन एस डब्ल्यू, विक्टोरिया, जिस तरह अभी वो सिटीजन्स को रिटर्न कर रही हैं यही स्टेट्स, तो ये आगे जो International Students ट्रैवल करेंगे दिसंबर तक इन्होंने बताया है एंड न्यू ईयर तक। तो ये स्टेट्स होंगी कि इस स्टेट्स में मतलब जो International Students हैं वो ट्रैवल कर पाएंगे। नेक्स्ट जो शॉर्ट न्यूज़ है एक International Students फ्रॉम पाकिस्तान के लिए कि यहाँ पर देखिए एक स्मॉल डिस्कशन हुई है Australia और पाकिस्तान के दरमियान, जिसमें उनके जो एक मिनिस्टर थे उन्होंने कहा है कि हम जो इंटरेस्ट होगा look forward to the future return of students of Pakistan to Australia after double vaccination. देखिए डबल वैक्सीनेशन की यहाँ पर बात है कि डबल वैक्सीनेशन अराउंड 77% तक कंप्लीट हो चुकी है, थ्री एंड फोर परसेंट तक रह चुकी है। इसमें जितने भी स्टूडेंट्स हैं, सिर्फ पाकिस्तानी स्टूडेंट्स की बात नहीं है यहाँ पर, जितने भी from all over the world की इन्होंने बात की, जिस तरह सिटीजन्स के लिए इन्होंने बॉर्डर खोले, इस तरह सारे स्टूडेंट्स के लिए बॉर्डर ओपन करेंगे by the end of this year and new year के स्टार्ट तक। तो अभी के जो लेटेस्ट अपडेट है जिसमें बार बार यही बताया गया है कि जो बॉर्डर्स के बहुत ज़्यादा chances December and by the new year के स्टार्ट तक बनते हैं। तो यहाँ पर देखिए इन्होंने पाकिस्तानी स्टूडेंट की बात की कि आफ्टर डबल वैक्सीनेशन इनको हम अपनी कंट्री के अंदर बुलाएंगे।
Next update with 756 million drop in international student revenues in 2020। तो 2020 में अराउंड 756 मिलियन ड्रॉप हो चुके थे International Students. ये डॉलर की बात की गई है। Universities are desperate to draw back this cohort. तो यहाँ पर देखिए कि International Students अराउंड 756 मिलियन इनका जो डॉलर था वो रेट भी डाउन हो चुका था 2020 में। 2021 में भी जिस तरह मैंने आपको बताया था कि अराउंड 2 बिलियन डॉलर तक इनका लॉस हो चुका था यूनिवर्सिटीज़ का। तो इस बार इन्होंने ये फाइनल किया, इस वजह से इन्होंने ये सिटीजन्स के बॉर्डर्स ओपन किए ताकि फर्स्ट प्रायोरिटी जो है वो सिटीजन्स को दीजिए, उसके बाद बाकी International Students का जो ट्रैवल है वो रिटर्न हो Australia में। सर आज की अपडेट से तक थी। आप लोगों ने इंटरनेशनल स्टूडेंट के ट्रैवल की कुछ अपडेट देखी होंगी जिसमें इन्होंने बताया है कि end of this year and new year तक तो जो स्टूडेंट्स का रिटर्न है बहुत ज़्यादा जो स्टूडेंट्स हैं मुझे टेक्स्ट करते हैं कि हमें डेली बताएं कि कब तक मतलब चांसेस बन सकते हैं। तो मैं आपको ये बता दूं कि इन्होंने एंड ऑफ ईयर की बात की है ज़्यादातर स्टेट्स ने, क्योंकि टिल दैट टाइम जो वैक्सीनेशन तो इनकी अभी दिस मंथ ही कंप्लीट हो जाएगी 80 प्लस परसेंट तक जितनी भी स्टेट्स हैं। और उसके बाद बाकी इन्होंने जो सर ट्रैवल का प्लान बनाया है कि सिटीजन्स के सिटीजन्स के बाद हम जो स्टूडेंट्स को प्रायोरिटी देंगे, उसके बाद स्किल वर्कर्स को, फिर टूरिज़्म सेक्टर जो है इनका, तो इस तरह स्टेप बाय स्टेप ये चलेगा। And hope for the best के नेक्स्ट ईयर से पहले ये स्टूडेंट्स का ट्रैवल भी जल्द स्टार्ट करेंगे। एंड अगर स्टूडेंट का ट्रैवल दिसंबर तक नहीं हो तो जनवरी तक तो इन्होंने बताया है कि वो स्टार्ट होगा। तो होप फॉर द बेस्ट. आज की वीडियो तक थी। चैनल पर नहीं है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करें and press the bell icon. उसके बाद ऑल का ऑप्शन ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरे आने वाली Australia की लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। Thanks for watching.